हेलो साथियों, स्वागत है आपका पुनः आपके आपके चैनल पे जिसका नाम है Wizard Academy. दोस्तों, हम लोग surds and indices खत्म कर रहे थे वीडियो में, अगर आपको पता हो, और आप जो लगातार अगर इसको देख रहे होगे तो अब आपको पता है कि अब बहुत आसानी के संग आप इसको कर पा रहे होगे। अब इसी मुहिम को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और पार्ट बारह जो हमें आपको पढ़ाना है वो पढ़ाएंगे। पार्ट की चिंता मत करिए, दस दस पाँच पाँच मिनट के ही वीडियो हैं ये, आप देखिएगा उनको और सीखेगा कि क्वेश्चन कैसे होते हैं, क्योंकि बहुत बड़ा पार्ट जब हो जाता है तो वैसे भी नहीं देखता कोई, इसलिए छोटे पार्ट्स में आपको महत्वपूर्ण जानकारी दी जा रही है, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखिएगा ये कैसे काम होता है और कैसे करना है। चलिए अब देखते हैं कैसे इसको कैसे करना है। मिलते हैं। देखिएगा ये कई एग्जाम्स में सवाल आया है जिसमें a बराबर रूट टू प्लस वन है, b बराबर रूट टू माइनस वन है, कह रहा है one upon A plus one और b plus one की वैल्यू निकालो। हम इसमें करके दिखा दे रहे हैं आपको, लेकिन आपको शॉर्ट करना है। शॉर्ट कैसे करना है उसके पहले आपको समझना पड़ेगा हो क्या रहा है ये। तो अगर हम देखेंगे आपको सीधा से एक तो तरीका है, वैल्यू पुट कर दीजिए। ए की वैल्यू है हमारी रूट टू प्लस वन और ये हो गया प्लस वन, और ये हो गया आपका बी की वैल्यू हो गई आपकी रूट टू माइनस वन, तो लिख दिया मैंने रूट टू माइनस वन, ठीक है। जब आपने देखा और ये प्लस वन ये बगल वाला ये लिख दिया मैंने, तो आप देखेंगे तो ये वाला बन गया आपका रूट टू प्लस का आपका टू, क्योंकि वन और वन टू होता है, और यहाँ पर अगर देखेंगे तो वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर केवल रूट टू पड़ेगा। अब हम कॉन्जुगेट करा लेंगे संयुग्मी गुणा, तो इसका कॉन्जुगेट जो रूट टू प्लस टू का होगा वो जब हम कॉन्जुगेट कराएंगे तो यहाँ पर टू बड़ा है तो टू पहले लिख ले रहे हैं हम ताकि समझ जाइएगा। तो अगर हम यहाँ गुणा कराएंगे तो रूट टू माइनस का, सॉरी टू माइनस का रूट टू करा लीजिए यहाँ पे, टू माइनस का रूट टू, और यहाँ पर भी टू माइनस का रूट टू करा लीजिए। इसका कॉन्जुगेट भी करा लीजिए आप, यहाँ पर देख लीजिएगा वन अपॉन रूट टू, तो यहाँ पर भी रूट टू से कॉन्जुगेट कराइए और यहाँ पर भी रूट टू से कॉन्जुगेट करा लीजिए, ठीक है। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर होगा टू माइनस रूट टू, अगर हम कराएंगे तो यहाँ पर ये बन जाएगा आपका टू माइनस रूट टू का गुणा कराएंगे तो ऊपर हो गया टू माइनस का रूट टू, और नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर a plus b a minus b, two का स्क्वायर फोर और रूट टू का स्क्वायर टू, चार में से दो गया नीचे दो बचेगा, क्योंकि अब हम लोग इस पड़ाव पे पहुंच गए कि जल्दी जल्दी कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा, तो यहाँ पर ये root two upon root two root two two हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा रूट टू अपॉन टू। अगर हम एलसीएम लेने जाएंगे और एलसीएम अगर हम लेंगे तो देखिएगा यहाँ पर क्या एलसीएम बचेगा, यहाँ पर तो एलसीएम लेने जाएंगे तो टू एलसीएम आएगा आपका, ठीक है ना। टू अगर हम देखें यहाँ पर, अगर आप एलसीएम ले लें तो मैं इसका एलसीएम यहाँ लेके दिखा दे रहा हूँ ताकि आपकी स्क्रीन पे पूरा आ जाए। तो यहाँ पर मैं एलसीएम लूंगा अगर ये, तो इसका टू एलसीएम आया, तो दोनों में सेम है, तो यहाँ बचेगा टू माइनस का रूट टू और प्लस का यहाँ पर ये जो है ना ये रूट टू आ जाएगा, तो यहाँ पे रूट टू से रूट टू कट गया, तो ये टू अपॉन टू आ गया, और टू अपॉन टू कितना होता है, ये वन होता है। अगर आप देखेंगे तो टू अपॉन टू यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो ये पूरा आपको कॉन्सेप्ट होल सो आपको समझ में आया होगा कि इतना बड़ा कैसे हुआ, धीमे धीमे रख करके पुट कर लिया, लेकिन आपको ऐसे नहीं करना, शॉर्टकट करते हैं। आइए मैं आपको दिखाता हूँ शॉर्टकट कैसे करना है। इसी में देखिएगा हम शॉर्टकट देखेंगे और मैं इसको रफ करके आपको दिखा रहा हूँ कि मेरे को करना क्या है एक्चुअली में, इतना बड़ा कौन करेगा, क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है दोस्तों कि हम लोग इतना टाइम दें कंपटीशन में, तो सीखने के लिए हो गया। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिएगा कैसे होता है। अगर हम इसको ध्यान दें तो यहाँ पर ए और बी का अगर हम इंटू कराएं, पहले तो आपको चेक कर लेना है कि ए और बी का इंटू अगर कितना है, अगर वन हो रहा है तो फिर ये कॉन्सेप्ट जब ये दे रखा होगा, यानी one upon A one A plus one और one upon B plus one plus में, तो आप ये कर सकते हैं। ए की वैल्यू दे रखी है रूट टू प्लस वन और आपकी बी की वैल्यू दे रखी है आपकी रूट टू माइनस वन, ठीक है ना। अगर आप देखेंगे तो ये A plus B A minus B बनना है, जो कि होता है रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। ये भी मन में चेक करना है, इतना नहीं चेक करना। रूट टू का स्क्वायर टू, वन का स्क्वायर वन, टू में से वन गया वन, तो यहाँ पर ये आ गया। यानी अगर ये वन है, ये बात सही है, तो बस आप मन ही में इसको चेक कर लीजिएगा, क्योंकि A plus B A minus B बनना है। अगर ये बन गया बहुत आसानी के संग, तो बस आप देख लीजिएगा, अगर ए इंटू बी बराबर वन दे रखा हमें, ठीक है ना, तो हम बी की वैल्यू निकालेंगे, B is equal to one upon A हो जाएगा। बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉन ए। उठा करके आप यहाँ पुट कर दीजिएगा बी की वैल्यू वन अपॉन ए, बहुत आसानी के संग देखिएगा। अब मैं रखने जा रहा हूँ बी की वैल्यू, देखिएगा मैंने यहाँ रखा, तो यहाँ पर हमें बी की जगह क्या रखना है, वन अपॉन ए रखना है। ये रखा वन अपॉन ए, बी की जगह मेरे को वन अपॉन ए रखना है, ए की जगह नहीं रखना है, बी की जगह रखना है। तो एक तो वैसे ही रहा, प्लस वन हो गया, और बी की जगह मैं रखूंगा वन अपॉन ए, ठीक है ना। अब जब मैं एलसीएम लूंगा तो ये हो जाएगा वन प्लस ए, और जो नीचे ए वो ऊपर चला जाएगा, जो सबसे नीचे होते हैं वो सबसे ऊपर जाते हैं, याद रखिएगा। और यहाँ पर आपको लिखा ए, और यहाँ पर ये वन प्लस एलसीएम लिया था ए। अब जब आप एलसीएम लेंगे तो आपका एलसीएम में कितना बचेगा, वन प्लस ए, और नीचे ये सेम ही लिखा है दोनों जगह, तो वन प्लस ए हो जाएगा, और कट करके कितना आ गया आपका वन उत्तर हो गया, बहुत आसान एक संग, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों दूसरे सवाल लेकर के उसको कैसे करना समझते हैं। देखिएगा दोस्तों, मैंने दूसरा सवाल लिया है। दूसरे सवाल में हमने देखा कि पहले हमें चेक करना है क्या ये आपका एक्स वाई वन बना रहे हैं, जो कि हमारा कॉन्सेप्ट चल रहा है। तो देखते हैं, अगर मैं एक्स लिखूं, एक्स इंटू वाई डॉट जो होगा वो वन के बराबर होना चाहिए। अगर मैं एक्स लूँ तो इसकी जगह मैं लिखूंगा one upon two plus root three, ठीक है, और इंटू लिखूंगा और वाई की जगह लिखूंगा टू माइनस का रूट थ्री, ठीक है ना। मेरे को चेक करना है क्या ये वन बना रहा है, अगर वन बना रहा है तो डायरेक्ट आप कॉन्सेप्ट लिख सकते हो। देखो अगर यहाँ पर लिखा मैंने, तो अगर मैं किसी एक का कॉन्जुगेट करा लूँ, मैं इसको ऐसे ही लिखे रहने दूँ, और अगर आप देखेंगे और यहाँ पर into one upon two minus root three ऐसे ही, तो यहाँ पर देखिएगा a plus B A minus B बन गया। तो यहाँ पर a plus B A minus B क्या होता है आपका वन अपॉन टू का स्क्वायर, मन में ही देख लीजिएगा, माइनस आपका देखिएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका रूट थ्री का स्क्वायर जो होता है थ्री, दो का स्क्वायर चार, और वो तो यहाँ नीचे आपका चार में से एक गया, यानी एक बटा एक एक होता है। यानी हमने देख लिया यहाँ पर कि ये a plus B A minus B को शो कर रहा है, ठीक है ना। अगर ये शो कर रहा है तो बस हम कुछ नहीं करेंगे, अब डायरेक्ट हम जानते हैं x इंटू वाई बराबर एक है, तो हम y की वैल्यू यहाँ निकाल देंगे one upon x. One upon x रख के हम यहाँ पर डायरेक्ट पुट करेंगे, हम यहाँ पर रखेंगे आपका one upon x plus one, और y की जगह हम क्या रखेंगे आपका, आपका वन अपॉन एक्स, क्योंकि हम एक जैसा बना दे रहे हैं टर्म, ठीक है।
अब हम एक जैसा टर्म बना दे रहे हैं आपका, देखिएगा। फिर उसके बाद हम यहाँ एलसीएम लेंगे तो ये वाला तो ऐसा ही रहेगा, x one plus x plus, और ये बन जाएगा x ऊपर चला जाएगा और यहाँ पर भी आ जाएगा वन प्लस एक्स। एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर हो गया आपका वन प्लस एक्स और नीचे भी ये आएगा आपका वन प्लस एक्स। एलसीएम लेने पर क्योंकि दोनों जगह पे वन प्लस एक्स है तो आपका न्यूमरेटर ऐसे का ऐसे लिखा जाएगा और ये काट देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा वन आ जाएगा। बहुत आसानी संग हो गया। चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे हो। देखिएगा मैंने एक तीसरा सवाल लिया इस कॉन्सेप्ट का आज का, और मैं तीसरे कॉन्सेप्ट में भी आपको यही बता रहा हूँ कि आपको मनी में चेक कर लेना है एक्स इंटू वाई बराबर आपका वन बनना हो। तो मैं यही हवा में देख लूंगा बनना है कि नहीं बनना है। जब मैं एक्स लिखूंगा तो मैंने ये लिखा और वाई लिखूंगा तो ये लिखा, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, वन आ रहा है। फिर से आप चेक कर लीजिए, अगर आपका मन करे तो आप रख लीजिएगा यहाँ पर root three plus root two, ये मन में करना है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि इन चीज़ों को आप सीख जाएं और ये ना समझें कि आपका कुछ चीज़ मिस हो गई है, ठीक है। Root three plus root two लिखा और यहाँ पर ये क्या हो गया आपका, इससे ये कट जाएगा, इससे कट जाएगा, यानी वन बनना है। अगर ये कॉन्सेप्ट बनना है तो अगला नियम ये करना आपको यहाँ पर y की जगह भी एक सेम जैसा बनाना है। तो यहाँ पर हम कर देंगे y बराबर लिख देंगे वन अपॉन एक्स, बस उठा करके पटक देना, पुराने जैसे सवाल हो गया, इससे पहले भी मैंने तो यही पढ़ाया था। अब x की जगह x लिखिए, इसकी जगह वन लिखिए, y की जगह आप ये लिखिए, y की जगह आपको वन अपॉन एक्स लिखना है, यहाँ पर वन लिखना है। Similarly one x plus one हो जाएगा और यहाँ पर ये x उधर चला जाएगा और x ऊपर चला जाएगा, क्योंकि जो सबसे नीचे होते हैं वो सबसे ऊपर जाते हैं। और यहाँ पर आप एलसीएम लेंगे तो वन प्लस एक्स एलसीएम आ जाएगा और वन प्लस आपका ये देखिए इधर से ये वन बच जाएगा और इधर से ये आपका x आ जाएगा और वन प्लस एक्स से वन प्लस एक्स कट जाएगा, इसका उत्तर वन हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका बहुत आसानी से हो गया। दोस्तों देखिएगा, जब भी हम कोई चीज़ ठानते हैं मन में, चाहे हमारे मन में कुछ भी हो, और अगर हम उसके लिए भरसक प्रयास करते हैं तो आपको आपका लक्ष्य मिलता है। बहुत बार ऐसा होगा कि आप किसी चीज़ की तैयारी आप करेंगे तो आपको सीधा रास्ता नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको ये लूँ, ये हमारा विचार है और ये हमारा लक्ष्य है, तो आपको सीधा रास्ता कभी भी ऐसे नहीं मिल सकता। अगर ऐसे मिल जाएगा तो फिर प्रतिस्पर्धा किस बात की होगी। हमेशा याद रखिए, आपको रास्ता यूं नहीं, कभी आप बिल्कुल डाउन जाएंगे तो कभी हो सकता आपका जो विश्वास है वो बहुत ऊपर हो, लेकिन कुछ भी करके हमें ये रास्ता गिव अप नहीं करना और लक्ष्य को प्राप्त करना ही करना है और अंत में अपने लक्ष्य तक हमें पहुंचने पहुंचना है। मुश्किलें चाहे जितनी भी हों, लेकिन ईश्वर या अल्लाह या भगवान सिर्फ एक ही बात को मानता है, वो देखता होगा शायद कि जिस बंदे पे हम अपना विश्वास दिखा रहे हैं क्या उसको खुद पे अपना विश्वास है। अगर है दोस्तों तो आप अपने लक्ष्य को एक दिन जरूर प्राप्त करोगे। इसी के साथ मैं आज अपना वीडियो समाप्त करता हूं और मिलता हूं अगले अपने शॉर्ट्स पे वीडियो पे। तब तक के लिए ध्यान रखिए। Wizard Academy की तरफ से बाय।